नमस्कार बच्चों कैसे हो आप सब लोग मैं तुरुष्णा प्रवत्या स्वनेबर ट्राथमेक शाला से कक्षाच्छे विशय हिंदी की इस विडियो में आपका स्वागत करती हैं तो चलो बच्चों आज हम हमारी कविता पांच धर्ती को महकाए की और आगे बढ़ते हैं कविता पांच धर्ती को महकाए बच्चों हमने हमारी पीछली विडियो में इस कविता के अर्थ को और भावार्थ को समझा था एवं अभ्यास के प्रशन के उत्तर को भी देखा था मैं आशा रखती हूँ कि आपने कविता का अभ्यास किया होगा और कविता की तयारी भी की होगी और लेखन कार्य भी आपने अपनी नोटबूप में अच्छे से लिख लिया होगा आज हम हमारे स्वात्य के प्रश्न को देखेंगे और समझेंगे बच्चों हमने अमारी पिछले वीडियो में प्रश्न छे तक देखा था आज हम उसके आगे के प्रश्न को देखेंगे उसके आगे का प्रश्न है प्रश्न साथ उची आवाज में पढ़िये और समझे बच्चो यह पूरा एक व्याकरण विभाद है वराबर जैसे प्रमान, ग्रहन, ट्रेन, राजेंद्र, सुक्ष्म, ड्रामा, श्रमी, कवियंत्री, कार्यक्रम, श्रूंगाज, शरचद्र और श्री यह जितने भी सब्द है वराबर है वह शब्दों में सैयुक्ता आक्षर का प्रयोग किया गया है तो यह जो सैयुक्ता आक्षर के प्रश्न है यह हम हमारे बैकरण विभाद में देखेंगे तो यहाँ अभी केवल आपको यह शब्द को पढ़ना है और अपनी नोटबूप में लिखना है आगे हम स्वाधे के प्रश्न को देखते हैं बच्चो तो हमारे स्वाधे के प्रश्नों में बराबर हमारे स्वाधे के प्रश्नों में प्रश्नों के उत्तर लिखे उसमें पहला प्रश्ण है, पूलों से हमें क्या सीख मिलती है, बराबर है, दूसरा प्रश्ण है, सुरज की किरने क्या करती है, तीसरा प्रश्ण है हमारा, दीपक जग को कैसे रोशन करता है, चोथा प्रश्ण है, धर्ती को स्वच और सुन्दर बनाने के लिए आप क्या करेंगे, और पाँच्वा प्रश्ण है, जग में नाम कमाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, तो चलो बच्चों, इस प्रश्ण को हम देखते हैं, कि किस तरह से यह प्रश्ण हम देख सकते हैं, चलो बच्चो हम हमारे पहले प्रश्ण को समझते हैं फूलों से हमें क्या सीख मिलती है बच्चो फूलों से हमें क्या सीख मिलती है तो फूल हमेशा खुश रहते है आदी और वर्शा को वे हस्ते हस्ते सहन कर लेते हैं उनसे हमें यह सीख मिलती है कि हमें प्रतिक स्थिती में हम खुश रहे कठी से कठी परिस्थितियों को हम हस्ते हस्ते सहन कर ले बराबर है उसके बाद हमारा दूसरा प्रश्ण है सूरज की किर्ने क्या करती है बराबर तो सूरज की किर्ने अंदकार को दूर भगा कर सारे संसार को प्रकाशित करती है हमारा प्रशन का उत्तर इस प्रकार बनेगा इसके बाद हमारा तीसरा प्रशन है बच्चो दीपक जग को कैसे रोशन करता है तो दीपक अपने रदै को याने अंतर को जला जला कर जग को रोशन करता है बराबर है बच्चो आप इस तरह से इस प्रश्ण का उत्तर लिख सकते हो उसके बाद हमारा चौथा प्रश्ण है धर्ती को स्वच और सुन्दर बनाने के लिए आप क्या करेंगे बच्चो यह प्रश्ण के उत्तर में आप अपने करीशे की लिख सकते हो तो धर्ती को स्वच बनाने के लिए हम कुड़े कच्रे को इधर उधर न डाल कर कुड़े दान में डालेंगे धर्ती को सुन्दर बनाने के लिए हम अधिक से अधिक पेड लगाएंगे बराबर हैं बच्चो धर्ती को स्वच और सुन्दर बनाने के लिए हम इतना कर सकते हैं तो अधिक से अधिक पेड लगाएंगे हम बाग और फुलवारिया लगाने की प्रवुलतिव में सहयोग देंगे तो धर्ति को स्वच और सुन्दर बनाने के लिए हम इस प्रकार के कारियर कर सकते हैं आगे देखते हैं हमारा प्रश्ण प्रश्ण पाँच है जग में नाम कमाने के लिए हमें क्या करना चाहिए जग में नाम कमाने के लिए हमें क्या करना चाहिए बच्चो अच्छे और सच्चे काम करने चाहिए न तो हमारा प्रशन का उत्तर इस प्रकार बनेगा जग में नाम कमाने के लिए हमें अच्छे और सच्चे काम करने चाहिए बराबर यहाँ हमारे स्वाथे के पांच प्रशन हुए एक और प्रशन मैंने लिखा है बराबर जो आपको आपके परिक्षा में पूछ सकते हैं इस प्रकारणा प्रशन जिसे फूल, सुरज और दीपक से हमें क्या सीख मिलती है फूल हमेशा मुस्कुराते रहते हैं सुरज अंधेरा दूर करके हमें क्या देते हैं बच्चो प्रकास देता है दीपक स्वयम जलकर जग को रोशन करता है इन तीनों से यह सीख मिलती है कि हमें प्रतिक परिस्थिती में खूश रहकर अपना काम करना चाहिए इमानदारी से किये गए हमारे अच्छे काम ही दुनिया को सुखी और सुन्दर बनाएंगे बच्चो इस तरह से आप प्रशन का उत्तर लिख सकते हो अब इसके बाद हम आगे के प्रशन को देखते हैं बच्चो हमारा प्रशन दो है आपकी तल्पना में आपकी तल्पना में यहां एक दिया गया है जैसे जब आप किसी वस्तु का नाम लेते हैं तो उसकी तस्वीर आपके सामने आ जाती है बड़ाबर दें जैसे के हमारे सामने किसी ने फूल शब्द रखा बड़ाबर बच्चो तो फूल सब्द का नाम लेते ही हमारे मस्तिश में बड़ाबर कौनसा नाम दूसरे नाम सामने आने भाव सामने आने लगते हैं तो जैसे फूल है तो हम पंखुडिया सोचते हैं फिर फूल है तो हम सोचते के फूल की फूल में से अच्छी सुगंद आती है फिर फूल हमें ताजगी देखता है फिर फूल कोमल होता है प्रियों में लिखे, तो चलो बच्चों हम यहां देखते हैं, यहां तो उधारन दिया गया है, वैंने अभी आपको बताया, जैसे फूल लिखा है, तो फूल जैसे ही हम पढ़ते हैं, तो हमारे मस्तिक्स में कैसा भाव आता है, कि फूल हमें ताजगी देता है, फिर फूल क पूमलता प्रदान करता है, फूल हमें खुशी भी देता है बच्चो और पूल हमें सुगंध भी देता है, बच्चो अब हम दूसरा देखते हैं, यहां लिखा हुआ है चांद, बड़ाबर चांद सब्द, संबंदी अन्य सब्द आपको सोच कर पंकुडियों में लिखने है बराबर तो चांद देखते ही आपको जैसे आप लिख सकते हैं चांद नी फिर चांद सब्द को देखकर हम लिख सकते हैं आनंद फिर हम लिख सकते हैं शीतलता तो इस प्रकार से आप इस पंखुडी में सब्द सोच कर अन्य सब्द सोच कर इस पंखुडी में लिख सकते हैं बच्चों हम आगे देखते हैं आगे है धर्ती पराबर तो धर्ती सब्द सुनते ही आपको यह सब्द सुनते ही अन्य सब्द सोच कर इस पंखुडी में लिखन सकते हो तो आपके मस्तिक्ष में आते हैं तो जीसे मता समान्य मतंदि Kelvin द Directory हमर allied i tables परवत लेक सकते हो आप जंगल लेख सकते हो तो रहत धर्ती पे प्राणी भी रहते हैं, धर्ती पे जंगल भी होता है, धर्ती पे सागर भी, पराबर तो इस तरह से आप यहां चार सब्द लिख सकते हो, व्रुक्ष, व्रुक्ष शब्द देखते ही, आप लिख सकते हो, जैसे व्रुक्ष शब्द हम जैसे ही देखते है, तो यादा आता है फिर भुख्षे मुझे फूल भी यादा आता है भराबर है फिर भुक्षे मुझे छाया भी यादाती है तो इस तरह से आप शब्द यहां लिख सकते हो बच्चों हमारा प्रश्न तीन है समानत्रास वाले शब्द पढ़िए और ब्रॉल वैसे ही लंबाई, चोड़ाई, गहराई, पढ़ाई, लिखाई, फिर है चाचा, दादा, नाना, मामा, पेटा, यह जो समानप्रास वाले शब्द है वह हम आगे के पार्ट में देख चुके है बच्चों, यहां केवल आपको पढ़ना है और यह शब्द अपनी नोट में उत अब हम आगे देखते हैं हमारा प्रश्ण-चार है निम्नलिकेद सब्द का वचन-परिवळतन करकी वाक्य में प्रयोग कीजिए वचन-परिवरतन यायने याना जो शब्द दिये है अगर वह एक वचन में तो हमें बहु वचन करना है उसका और वाक्य में प्रयोग भी कर जैसे उधारन के तौर पर दिया गया है लड़का तो उसका बहुवचन क्या होगा बच्चो लड़के बराबर पाठ शाला के सभी लड़के प्रात्ना में नियमीत है इस तरह से यहां एक वाक्य बनाया गया है अब हम आगे बढ़ते हैं तो अमारा पैरा शब्द है पंखा पंखा शब्द का बहुवचन क्या होगा बच्चो पंखे बराबर है और वाक्य तो आप अपने तरिके सी भी अलग से बना सकते हो जैसे मैंने यहां एक वाक्य बनाया है कि हमारे वर्ग खंड में दो पंखे हैं दूसरा है आँख उसका बहुवचन क्या होगा बच्चो आ किताबे हमें अच्छी किताबें पड़नी चाहिए पिर हैं पोधा पोधा जो है उसका बहु पढ़ानी चाहिए पिर पैंसल का बहुँ अच्छन पैंसिले, मेरे पास तीन पैंसिले है, आप इस तरह से द्वाक्य बना कर लिख सकते हो, बच्चों हमारा इसके बाद का पांचवा जो प्रश्न है, वह है काव्य पंकियों को पढ़कर उनका भावार लिखे, कविता का भावर मैंने आगे ही आपको समझाया और कविता का भावार याने अर्थ मैंने आपको लिखवाया भी था, लेकिन फिर एक बार यहां हम देख लेते हैं, हमारी कविता की जो पंक्ती है, उसमें दीपक को देखो कैसे यह हर्दम जलता रहता है, अपना अंतर जला जला कर रोशन जग को करता है, इस कविता का भा भावार क्या बनेगा बच्चो, तो दीपक को देखो, वह हर्दम कैसे जलता रहता है, वह अपना अंतर याने रदय जला जला कर जलाता है, लेकिन दुनिया को उजाला देता है, पिर है, आओ हम भी इंसा बनकर जग में अपना नाम कमाए, अच्छे सच्छे काम करे और सार धर्ती को महकाए, इसका भावार क्या होगा बच्चो, कि आओ हम भी इंसान बने, और संसार में अपना नाम कमाए, नाम रोशन करे, अपना यश पहलाए, हम अच्छे सच्छे काम करे, हमारे अच्छे कामों से यह धर्ती सुन्दर एवं सुबंदित बन जाएगी, बच्चो, इस काव्यपंती का भावार हमने शुरुवात में ही लिख दिया था, इस वज़े से यहां आप इस काव्यपंती का भावार आप वहां से भी देखकर लिख सकते हो, अब हम आगे भरते हैं, बच्चो, इसके बाद इतना जानिए, मैं यहां आप जो चितर देख बराबर दिये गए संकेतों के संबंद में जानकारी प्राप्त कीजिए तो पहला चित्र है उसके नीचे 5 साला लिखा गया है दूसा चित्र है उसके नीचे चिकित्सा सेवा लिखा है तीसरा जो चित्र है उसके नीचे पैट्रोल पंप लिखा गया है और चौथा जो चित्र है उसके बीचे सारवजनिक टेलिपोन लिखा गया है बच्चो आपको यहाँ चित्र क्या सूचीत करता है वह बताना है तो पहला चित्र देखने के साथ ही हमें सूचीत होता है कि जब हम वाहन के द्वारा या गाड़ी के द्वारा कहीं जाते है रास्ते पर से तो हमें ज्यादा तर ऐसे चित्र देखने मिलते हैं तो यहाँ चिन्हा से सुचित होता है कि स्कूल निकट में ही है इसलिए वाहन सावधानी से चलाएंगे अब दूसरा चिन्हा जो है वहाँ चिन्हा चिकित्सा सेवा का है तो यहाँ चिन्हा क्या सुचित करता है बच्चो यह चिन्हा भी आपने देखा होगा पराबर इस चिन्हा से अस्पतार की सुचना मिलती है क्या मिलती है बच्चो कि इस चिन्ह से हमें अस्पतार की सूचना मिलती है जैसे ही यह चिन्ह हम देखते हैं इसका मतलब है कि चिकित सा सेवा कही पास में ही है आगे पैट्रोल पंप तो यह चिन्ह भी आपने कभी न कभी रास्ते दे जाते वक्त देखा ही होगा रावर यहाँ चिनह सुचित करता है कि पैट्रोल पंप पास में ही है और उसके बाद चोथा जो चिनह है यहाँ चिनह सारवजेनिक टेलिपोन केंदर पास में ही होने की सुचना देता है बच्चो सारवजेनिक टेलिपोन सेवा पास में ही है यह सुचना हमें प्रदान करता है जादातर मगर मोबाइल और टेक्नोलोजी का अब तो जमाना आ गया है तो सारवजेनिक टेलेफॉन का जो चीना है वो देखने तो मिलता है लेकिन बहुत कम अभी देखने को मिलता है बराबर हैं बच्चो तो यह जानकारी आपको अच्छे से याद रखनी है क्योंकि परिक्षा में इस प्रकार के प्रश्न भी आपको पूछ सकते है ठीके बच्चो तो आपको इसको इस तरह से लिखना है आपको अपनी note book में यहाँ चितर बराबर अच्छे से cut करके किताब में से नहीं लेकिन आपको यहाँ चितर की print निकाल कर फिर यहाँ चितर आपकी note book में लगाईए और उसके सामने मैंने जो अपको यहाँ जानकारी दी वह उसके सामने आपको लिखना है मैं अपनी ग्रूप में यहां जानकारी लिखूंगी आपको वह देखकर अच्छे से प्रोजिक्ट वर्ग जैसा बनाना है और जानकारी भी प्राक्त कर लिए है ठीके बच्चो तो यहां हमारा हमारी जो कवीता है धर्थी को महकाए वह संपूर्ण रूप से पूर्ण होती ह आपको इसका लिखनकार्य अच्छे से लिखना है कवीता को भी तयार करना है और शबी प्रस्न के उत्तर को भी अच्छे से याद करना है तो अब हम हमारे अगली वीडियो में मिलेंगी आप जानते ही हो कि जैसे ही पार्थ या कवीता जो पूर्ण होती है तो उसके बार हम में टेस्ट रखते हैं तो आपको उसकी भी अच्छे से तयारी करनी है तो अब हुआ अगली वीडियो में मिलेंगी बच्चो आना बच्चो अपना ख्याल रखना